नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के सामने यूपी की बहुत ही फ़ेमस मटर की घुगनी लेकर आई हूँ। आलू और मटर की ये घुगनी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। सर्दी के सीज़न में आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पसंद आने के बाद इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक किलो छिली हुई मटर है। मटर आप बिल्कुल फ्रेश लीजिएगा, जो खाने में मीठी होती है। और दो आलू को मैंने कुछ इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया। तो चलते हैं गैस की तरफ़ पे। यहाँ पे मैंने गैस पे एक कढ़ाई रखी है, इसमें हम डालेंगे दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल। तेल को हमें बहुत ही अच्छे तरीके से गर्म कर लेना है। मैं इस घुघरी को सरसों के तेल में बना रही हूँ, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है दोस्तों। तो देखिए तेल हमारा बहुत ही अच्छे तरीके से गर्म हो गया है। तो इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा और जीरे के साथ साथ यहाँ पे मैंने दो से तीन लहसुन की कलियाँ थी, इसको बारीक चॉप करके डाल लिया है, इसको भी ऐड कर देते हैं। और लहसुन और जीरा जब अच्छे से फ्राई हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च। तो हरी मिर्च की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर दीजिएगा। यहाँ पे मैंने दो से तीन हरी मिर्च को बारीक चॉप कर लिया था और डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें हमें ज़्यादा मसाले यूज़ नहीं करने दोस्तों, बहुत ही कम तेल मसाले में ये नाश्ता खाने में बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। अब यहाँ पे देखिए मैंने जो आलू को छील कर धोकर अच्छे से काट लिया था, छोटे छोटे पीसेस में इसको डाल देते हैं और इसको डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसके साथ साथ इसमें हम जो भी स्पाइसेस डालने हैं वो भी ऐड कर देते हैं। तो ये जो नाश्ता है बिल्कुल ही कम मसालों में तैयार होता है। बस इसमें हम हल्दी और नमक डालेंगे। बस इसी नाश्ते में या इसी मसाले में ये नाश्ता इतना चटपटा बनता है कि सबको बहुत ही पसंद आता है दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे मैंने आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और आधा छोटा चम्मच नमक डालकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और आलू को हमें थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक पका लेना है। सर्दी के सीज़न में ये यूपी की बहुत ही ख़ास डिश है। अगर आप यूपी में जाएँगे और सर्दी के मौसम में आपको सभी के घरों में नाश्ते के फॉर्म में ये आपको ज़रूर मिलेगा आपको खाने के लिए। तो एक बार मेरे कहने पर बनाइए, आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो इसको हम कवर करेंगे और बीच बीच में चलाते हुए जब तक आलू हमारा थोड़ा सा सॉफ्ट ना हो जाए तब तक इसे पका लेंगे। सर्दी के सीज़न में ये खाना नाश्ता खाने में बहुत ही गर्मा गर्म बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। आप इसे चाय के साथ ले सकते हैं। ये खाने में इसका टेस्ट बहुत ही अलग है दोस्तों। तो एक बार आप इसे ज़रूर बनाइएगा। देखिए हमारा आलू थोड़ा सा पक चुका था तो मैंने यहाँ पे जो मटर है उसको भी ऐड कर दिया है और डालकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद इसे हम कवर करके जब तक हमारा मटर और आलू अच्छे से गल ना जाए तब तक इसे हमें पकाना है। तो इसे हम ढक देंगे और ढक कर अच्छे से पका लेंगे। तो दोस्तों अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ उसकी अपडेट आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। उसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने चार से पाँच दाने काली मिर्च के थे, इसको हल्का सा क्रश कर लिया था इमाम बस्ते में डालकर, इसको भी डाल दिया है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसको डालकर मिक्स करेंगे और इसे हम कवर करके जब तक मटर और आलू अच्छे से पकना जाए तब तक इसे हम पकाना है। तो चलिए इसको हम ढक देते हैं।
और ढक कर इसे हम पकाएँगे तो हमारी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़बरदस्त आलू मटर की घुगनी बनकर तैयार हो जाएगी। आप यूपी में जाएँगे, आपको ये नाश्ता खाने में ठंडी के घर में सभी के घरों में मिलेगी दोस्तों। तो इसको हम कवर करते हैं और ढक कर पका लेते हैं। तो पाँच से छः मिनट तक इसे मैंने स्लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाया। आप देख सकते होंगे मटर हमारा बहुत ही अच्छे तरीके से गल चुका है। हमारी आलू मटर की घुघरी बनकर तैयार है। अब इसमें हम डालेंगे कटी हुई हरी धनिया और डालकर अच्छे से मिक्स करके फिर इसको हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। इस नाश्ते को आप गर्मा गर्म सर्व कीजिए, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है चाय के साथ। तो लीजिए दोस्तों, तैयार हो गई हमारी मटर आलू की बहुत ही टेस्टी और ज़बरदस्त घुगनी। इसे आप चाय के साथ लीजिए गर्मा गर्म, आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक हेल्दी खाइए, हेल्दी रहिए। Thank you so much for watching.